आपका राजस्तानी जाइका चैनल पर और आज हम बना रहे हैं पनीर बटर मसाला चलिए शुरू करते हैं पनीर बटर मसाला आज हम बहुत ही आसान तरीचे से बनाएंगे आज की रेसिपी में ना तो आपको प्याज ओटमाटर को फ्राइ करना है ना कोई ग्रेवी चाननी है बहुत ही आसान रेसिपी है तो चलिए शुरू करते हैं यहाँ पर मैंने एक जार ले लिया है अब हम इसमें 15-20 लेसन की कलिया डालेंगे एक इंच के अद्रक के टुकड़े को हमने इस तरह से काट लिया है यह डाल देंगे चार हरी मिर्च लिया है इसको भी काट दिया है यह डाल देंगे इसमें हरे धनिये के पीछे के डंठल लिये हैं ये भी डाल देंगे इसमें यहाँ पर मैंने चार बड़े साइस के टेमाटर को रफली काट लिया है ये डाल देंगे इसमें यहाँ पर मैंने चार कश्मिरी लाल मिर्च को पानी में बिगो कर रखा था ये डाल देंगे इसमें 15-20 यहां पर मैंने काजु लिये हैं भीगे हुए यह डाल देंगे इसमें अब इन सब को ग्राइंड कर लेंगे यह देखिए हमने सारी चीजों को ग्राइंड कर लिया है यह देखिए अब हम इसको साइड में रखेंगे यह देखिए यह पर मैंने कड़ाई ले लिया है अब हम इसमें दो बड़े चमश तेल डालेंगे तेल को गरम होने देंगे यह देखिए तेल गरम होगया है अब हम इसमें थोड़ा सा बटर डालेंगे तीन चोटे दाल चीनी के टुपड़े डालेंगे यहां पर मैंने तीन बड़े साइस के प्याज लिये हैं इनको बारीक बारीक चॉप कर लिया है एकदम बारीक करना है अब हम यह दाल देंगे इसमें प्याज का तो प्याज का क्लर लाइट ब्राउन होने तक इसको क्राइब यह देखिए प्याज का कलर लाइट ब्लाऌ होुगया है अब गैस की प्याम को मीडियम पे कर ले यहां पर मैंने एक शिम्ला मुष्ट ले लिए इसको कुपस में काट लिया है यह डालूगी मैं आपको पनीर बटर मसाला में शिम्ला मुष्ट पसंद नहीं है तो आप स्किप कर दे मुझे पसंद दे तो मैंने डाल लिए अब हम इस दो चोटा चमिश लाल मिर्ची का पाउडर डालेंगे दो चोटा चमिश दनिया पाउडर डालेंगे अब हम इसमें आधा कब पानी डालेंगे और सारे मसालो को अपका लेंगे पांच मिनट के लिए मसालो को पकते विए पांच मिनट हो गई है अब हमने जो टमेटर की ग्रेवी बनाईती वह सारी डाल देंगे इसमें मिक्स कर लें अच्छे से जार में थोड़ा सा पेस्ट लगा हुआ अभी भी जार में एक कप पानी डाल देंगे जार को इला कर इसमें डाल देंगे ताकि कोई भी मसाला वेस्ट ना हो अब हम इसमें रोस्ट एट पसुरी मेति का पावडर डालेंगे आधा टीज्पून गरम असला पावडर डालेंगे मिक्स कर लें अच्छे से अब हम इसमें थोड़े छोड़े चपिना बहर दालेंगे चीनी चीनी से टमाटर का खटापन बैलेंस हो जाएगा अब हम इसमें एक कब पानी डालेंगे एक बार चला ले अच्छे से अब गैस की फ्लेम को लो कर दे और ग्रेवी को डग कर 10 मेट के लिए लो फ्लेम पर पकाएंगे जब तक ग्रेवी पक रही है तहब अब तक हम पनीर को फ्राय कर लेते हैं mechanism ये देखिए यह और मैंने 300 ग्राम पनीर ले लिया है पनीर को इस तरह से मैने लंबा लंबा गाट लिया है अब हम इसको फ्राय कर ले दें थोड़ा सा यह देखें यहां पर मैंने तवा ले लिया है अब हम इसके उपर बटर डालेंगे बटर पर थोड़ी सी लान मिर्ज का पाउडर डाल देंगे अब सानमक डाल देंगे अब यह सारे टुकड़े इस पर रब देंगे इस तरह से हम सारा पनीज प्राइब कर लेंगे यह देखिए हमने सारा पनीज प्राइब कर लिया है अब हम सारे पनीज को प्रेवी में डाल देंगे यह देखिए ग्रेवी को पकते हुए 10 मिनिट हो गए है अब हम इसको चेक करेंगे यह देखिए ग्रेवी अच्छे से पक गई है अब हमने जो पनीज फ्राइब किया तो इसमें सारा डाल देंगे मिक्स कर लें अच्छे से इस वक्त आप इसमें नमक चेक कर सकते हैं कम लगे तो डाल लें अब हम इसमें थोड़ी सी अमूल फ्रेश क्रीम डाल देंगे मिक्स कर लें अच्छे से अब हम इसमें थोड़ा सा बटर और डालेंगे और डकन लगा कर लो फ्लेम पर पांच मिनट के लिए ग्रेवी को और पका लेंगे यह देखिए ग्रेवी को पकते हुए भी पांच मिनट हो गए है अब हम इसको चेक करेंगे यह देखिए हमारा पनीर बटर मसाला बनके तयार हो गया है अब हम इसमें थोड़ा साहरा धनिया डालेंगे मिक्स कर ले अच्छे से कैस की फ्लेम को बंद करेंगे और इसको सब्सक्राइब करेंगे यह देखिए तयार है हमारा पनीर बटर मसाला अगर आपको यह रेसिपी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें